हाय फ्रेंड्स, आप सभी का अपने ही चैनल Smart Study Class में बहुत बहुत स्वागत है। आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि इडियम्स क्या होते हैं। इडियम यानी मुहावरा, मुहावरा क्या होता है और इसका हम किस तरह से अपने वाक्यों में प्रयोग कर सकते हैं और अपनी कन्वर्सेशन को, अपनी बातचीत को हम दमदार बना सकते हैं, इम्प्रेसिव बना सकते हैं। तो गाइस, मैं आपको बता दूं कि हमारे एक व्यूवर्स ने कमेंट किया था कि सर इडियम्स पर एक वीडियो ज़रूर बनाइए, तो मैं आज इस वीडियो में इडियम्स के बारे में पूरा डिस्कस करूंगा, ठीक है। तो गाइस, यदि आपका भी कोई क्वेश्चन है या ग्रामर में ऐसी कोई बात है जो आपको जानना है और आप जानना चाहते हैं तो आप कमेंट कर सकते हैं। इंग्लिश के टॉपिक पर मैं उस पर वीडियो ज़रूर बनाऊंगा, राइट। तो चलिए हम फटाफट इस वीडियो को शुरू करते हैं जिसका आपको बेसब्री से इंतज़ार था। और आइए देखते हैं कि वो इम्पोर्टेंट इडियम्स कौन-कौन से हैं जो आपके इंग्लिश को बिल्कुल शानदार बनाने वाले हैं। देखिए, सबसे पहले इडियम्स क्या होता है। An idiom is a group of words which have a different meaning when used together from the meaning of each word individually। यानी कि ये एक ऐसा वाक्यांश या शब्द समूह होता है जिसका प्रयोग एक विशेष अर्थ में किया जाता है जो अपने शब्दों के मुख्य अर्थ से भिन्न होता है। यानी कि जैसा आपको ये दिखेगा, जैसा आपको ये पढ़ने में लगेगा कि इसका मतलब ये होना चाहिए, तो वो उसका मतलब नहीं होता, उसका मतलब कुछ और होता है जो विशेष होता है, ठीक है। तो चलिए, इस तरह से ये वाक्यांश होते हैं, शब्दों का समूह होते हैं मुहावरा, ठीक है। आइए हम एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं। तो पहला मुहावरा आपको दिख रहा है बहुत प्रिय। जैसे आपको बोलना है कि ये चीज़ या ये व्यक्ति मेरे लिए बहुत प्रिय है, तो आप कहेंगे apple of one's eye. Apple of eye, आँख का तारा। आप सुने होंगे हिंदी में लोग कहते हैं कि ये बेटा हमारे मेरा आँख का तारा है, ठीक है। तो मतलब क्या, बहुत प्रिय है, ये मुझे बहुत ही प्रिय है, तो इसको इंग्लिश में बोलते हैं apple of one's eye. His lovely little daughter is the apple of his eye, यानी उसकी छोटी प्यारी पुत्री उसकी बहुत प्रिय है। एप्पल ऑफ his आई यानी उसकी बहुत प्रिय है। तो इस तरह से आप मुहावरों का प्रयोग करते हैं, ठीक है। और इम्प्रेशन में जोर डालने के लिए, अपने बातचीत को दमदार बनाने के लिए हम मुहावरों का प्रयोग करते हैं। देखिए नेक्स्ट है, जैसे कई बार आप बोलते हो कन्वर्सेशन में कि थोड़ा सा भी, थोड़ा सा भी, ठीक है। तो आप इसको इंग्लिश में बोलेंगे एट ऑल, एट ऑल।
एग्जाम्पल है he told me that he did not have any money at all. He told me, उसने मुझे बताया कि ही did not have, उसके पास नहीं है कोई भी पैसा, यानी थोड़ा सा भी, एट ऑल थोड़ा सा भी पैसा उसके पास नहीं है। नेक्स्ट है दिए हुए वचन से मुकर जाना, ठीक है, इसको इंग्लिश में आप कहेंगे back out of, back out of. He backed out of the promise he had given me, यानी जो उसने मुझे वादा दिया था, करने के लिए बोला था। He backed out of the promise, वो उस प्रॉमिस से, उस वादे से मुकर गया, यानी वो उससे पीछे हट गया, तो इसको हम बोलेंगे back out of, right. Next है दुश्मनी, बैड ब्लड। अब इसका मतलब निकलता है बुरा खून, तो अब इसका बुरा खून थोड़ी ना मतलब होगा, इसका एक मतलब विशेष होता है कि दुश्मनी, bad blood. There is bad blood between the two brothers, यानी दो भाइयों के बीच क्या है, बैड ब्लड है, यानी दुश्मनी है, राइट। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं और आप समझ रहे होंगे कि जिस तरह मैंने आपको बताया था कि जैसा आपको ये सुनने में लगेगा उसका मीनिंग वैसा नहीं होता, उसका मीनिंग थोड़ा सा भिन्न होता है, हटकर होता है। जैसे यहाँ पर लिखा है बी ऑल ईयर्स, यहाँ पर ईयर्स यानी होता है कान, ऑल यानी सब, बी यानी होना, तो सब कान होना, इसका मतलब क्या निकला, राइट। तो इस तरह से इसका मतलब निकालेंगे तो आप बिल्कुल फंस जाएंगे और समझ नहीं पाएंगे कि इसका मीनिंग क्या होना चाहिए। सो इसको आपको याद रखना पड़ेगा कि इसका एक अलग विशेष मतलब होता है। जैसे बहुत ध्यान से सुनना, बी ऑल ईयर्स मतलब होता है कि सारे कान देना, सारे कान से होना मतलब कि बहुत ही ध्यान से सुनना किसी बात को, right. The children were all ears as I began to tell the story of Mahabharata. तो बच्चे बहुत ध्यान से सुन रहे थे, वर ऑल ईयर्स एज जैसे ही, आई बिगैन मैंने शुरू किया, to tell the story, story बताना, महाभारत की स्टोरी बताना, जैसे मैंने शुरू किया तो सारे बच्चे बहुत ध्यान से सुन रहे थे। नेक्स्ट है, जैसे आप कहना चाहते हैं निश्चित रूप से, तो आप कहेंगे be bound. We are bound to be late if you don't hurry.
हरी मतलब जल्दी करना, जल्दबाजी करना। Okay, we are bound to be late मतलब हम निश्चित रूप से लेट हैं। इफ़ यू डोंट हरी, यदि तुम जल्दी नहीं करते हो, ठीक है, तो हम निश्चित रूप से ही हम लेट हो जाएंगे, हम लेट हैं, इस तरह से आप कह सकते हो। नेक्स्ट है मर जाना। जैसे आपको कहना है कि कोई व्यक्ति नहीं है या मर गया है, तो आप इसको कहेंगे बी नो मोर। यहाँ पर बी मतलब होता है, जैसे आप बी की जगह is, am, are, was, were, ये आप लगा सकते हैं। आइए एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं। जैसे since her husband is no more she feels quite lost. Since यानी चूंकि, हर हस्बैंड इज, देखिए यहाँ पर इज आ गया ना, तो बी की जगह पे क्या आ गया, इज आ गया। इज, इज नो मोर यानी अब नहीं है, नो मोर मतलब वो मर गए हैं। तो जब आप किसी को बोलना चाहते हैं कि अब वो नहीं है, राइट, यानी मर चुके हैं, तो आप कह सकते हैं इज़ नो मोर, या नहीं थे तो वॉज नो मोर। तो इस तरह से टेंस के हिसाब से आप उसको बना लेंगे, राइट। नेक्स्ट idiom है गाइज, जैसे आप कहना चाहते हैं बुलाने पर हाजिर होना, beck and call. You can not expect me, तुम मुझसे ये आशा नहीं कर सकते हो, to be at your beck and call every time, यानी हर समय तुम मुझे बुलाओ और मैं तुम्हारे बुलाने पर हाजिर हो जाऊं, ऐसा तुम मुझसे उम्मीद यानी एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हो, राइट। नेक्स्ट है अनुकूल अवसर के लिए शांति से प्रतीक्षा करना, इस बात को आप कह सकते हैं बाइड एंड टाइम, एक साथ bide and time. The hunter bided his time till the tiger approached the pond for a drink, यानी हंटर ने, शिकारी ने शांति से क्या किया, प्रतीक्षा किया कि जब टाइगर अप्रोच कर जाए यानी पहुंच जाए ड्रिंक के लिए, कहाँ पर, पॉन्ड पर, तालाब पर, ठीक है। नेक्स्ट देखिए समान स्वभाव के लोग, अगर हम ये बात कहना चाहते हैं तो हम इंग्लिश में कहेंगे birds of a feather, birds of a feather यानी एक ही स्वभाव के लोग। Birds of a feather tend to flock together. एक ये बहुत अच्छी बात है, एक बहुत अच्छी कहावत है कि एक ही स्वभाव के लोग जो हैं, फ्लॉक यानी होता है झुंड, एक ही साथ बैठना पसंद करते हैं, यानी उनकी प्रवृत्ति होती है, उनके स्वभाव में होता है। तो यहाँ पर टेंड यानी, यानी मतलब क्या हो निकलेगा, प्रवृत्त होना, किसी बात के प्रति स्वाभाविक इच्छा रखना, ठीक है। तो समान स्वभाव के लोग यानी एक ही तरह के विचार के लोग एक साथ बैठना पसंद करते हैं। बर्ड्स ऑफ अ फेदर यानी एक समान स्वभाव के लोग। नेक्स्ट है बदनाम आदमी, राइट, ब्लैक सीप।
Rohan is the black sheep of the family, यानी रोहन परिवार का एक बदनाम व्यक्ति है, बदनाम आदमी है, तो आप ब्लैक सीप कह सकते हो। तब इसका मतलब ये नहीं कि ब्लैक सीप यानी काली भेड़। देख रहे हो आप ना कि इस वर्ड का एक विशेष मतलब कुछ और निकलता है, बस वही आपको याद रखना है और यूज़ करना है, अपने कन्वर्सेशन को एक धमाकेदार तरीके से शो करना है और अपना इम्प्रेशन जमाना है, राइट। और नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। अगला idiom है जी जान से। जब आप कहना चाहते हैं कि मैंने ये काम तो बिल्कुल जी जान से करना है और मैंने ये काम जी जान से किया है, तो आप कहोगे बॉडी एंड सोल। आप बॉडी और सोल का यूज़ करोगे, इसका मतलब ये कि हम शरीर और आत्मा, लोग बोलते हैं ना कि यार मैं तो ये काम ना बिल्कुल अपनी पूरी शरीर और आत्मा से मैंने ये काम किया, राइट। तो इसका मतलब जी जान से होता है। जैसे एग्जांपल देखिए, he gave himself body and soul to pursuit of learning, यानी उसने अपनी पूरी जी जान से लर्निंग की, पढ़ाई के पीछे उन्हें उसने पूरा जी जान लगा दिया। He gave himself body and soul to the pursuit of learning. Next है जिगरी दोस्त। बहुत ही इम्पोर्टेंट, आप देख रहे हैं बहुत ही शानदार, बहुत ही यूज़फुल ये इडियम्स मैंने लिए हैं जो आपके लाइफ में बार-बार प्रयोग होते हैं, ओके, जिनका आप यूज़ आप हमेशा करते हैं और अपने कन्वर्सेशन को, बातचीत को इम्प्रेसिव बना सकते हैं, राइट। आप खुद ही देख रहे हो कि कितने इम्पोर्टेंट, कितने यूज़फुल ये इडियम्स हैं, वर्ड जो अक्सर आप लोगों के मुंह से सुनते रहते हो कि ये तो मेरा जिगरी दोस्त है यार, ओके। तो आप कैसे बोलोगे? इसके लिए आप यूज़ करोगे bosom friend. Bosom friend. Ramesh and Rakesh are bosom friend, यानी ये दोनों जिगरी दोस्त हैं, राइट। नेक्स्ट है छुपने के स्थान से बाहर आना, ब्रेक कवर। जो स्थान छुपने का है उधर से बाहर आना, ठीक है, उसको बोलेंगे ब्रेक कवर। एग्जाम्पल है the enemy, the enemy resumed heavy firing as the soldier broke cover, यानी कि शत्रुओं ने फायरिंग को कंटिन्यू करते रहे, यानी फायरिंग को, अ, बिल्कुल उन्होंने जारी रखा। जैसे ही सैनिकों ने क्या किया, ब्रोक कवर किया, यानी कि छुपने के स्थान से बाहर आए उन्होंने, तो उसने फायरिंग को शुरू किया। तो इस तरह से इसका यूज़ आप कर सकते हो। हालांकि ये थोड़ा सा कम यूज में है, बट बहुत खास है। राज खोलना, ये तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। राज खोलना, bring to light, bring to light, bring to light यानी प्रकाश में लाना, यानी राज खोलना, किसी बात को सामने लाना। द सीआईडी, देखिए यहाँ पर कैसे इसका यूज़ करते हैं सेंटेंस में, right. The CID brought to light a hideous conspiracy to assassinate the police chief, यानी कि सीआईडी ने राज खोला, ब्रॉट टू लाइट, उस बात को सामने लाया। किस बात को? हिडियस कॉन्स्पिरेसी। हिडियस यानी होता है भद्दा, कुरूप, कॉन्स्पिरेसी यानी एक कहते हैं ना, एक रहस्यमय बात होती है जिसको हम लोग बोलते हैं साजिश, ठीक है। साजिश बहुत ही भद्दी बेकार साजिश को उन्होंने क्या लिया, उसका राज खोला, यानी उसको सामने लाया। असैसिनेट द पुलिस चीफ, यानी कि जो पुलिस चीफ है, पुलिस का एक प्रमुख है, उसका कत्ल करने के इल्ज़ाम को उन्होंने जो है राज खोला, उसको सामने लाया, राइट। तो इस तरह से आप देख चुके हैं कि आज ये हमारे जो भी इम्पोर्टेंट इडियम्स थे वो मैंने आपको बता दिया। तो गाइस अभी आपने देखा कि इडियम्स क्या होते हैं और ये हमारी कन्वर्सेशन को, बातचीत को कितना इंटरेस्टिंग और इम्प्रेसिव बना देते हैं। तो इस तरह से यदि आपके पास भी कोई क्वेश्चन है, इंग्लिश में कोई भी ऐसी बात है जो दिक्कत करती है, तो आप कमेंट करके हमें बता सकते हैं, उस पर मैं वीडियो अवश्य बनाऊंगा। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, लेकिन हाँ, यदि आप चाहते हो कि इस तरह की इंटरेस्टिंग वीडियो आपको मिलती रहे तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लो और अपने दोस्तों को भी शेयर कर दो, ताकि आपको इस तरह की इंटरेस्टिंग वीडियोस बिल्कुल टाइम पर मिलती रहे। तो गाइस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप यूं ही मुस्कुराते रहें, हंसते रहें और इंग्लिश सीखते रहें और अपने करियर को एक नई ऊंचाई तक बढ़ाते रहें।